बता दें आपको कि संसत के शीत कालिंज सत्र का सात्मा दिन है आज माफी मुद्धे पर सरकार और विपक्ष में तक्राड लगता जारी है हंगामे की बीची कई विध्यक पास कराने की सरकार की कोशिश रहेगी वित मंतरी अरुण जेटली के मंतराले से जुड़े विध्यक होंगे मंतरी हरदीब सिंग्पुरी और महिश शर्मा के मंतरालों के भी विध्यक राजे सभा में भी माफी मुद्धे पर विपक्ष के उग्रुते वर जारी रहेंगे राज्य सभा चली तो कश्मीर में पत्थर बाजी पर गिरह मंतराली जवाब देगा दिली में वहिलाओं की सुरक्षा पर भी गिरह मंतराली जवाब देगा मनमौन सिंग के इंटेग्रिटी मुद्दे पर राज्य सभा में पढ़ा जाएगा बयान सूत्रों के हवाल से ये खबर है राज्य सभा में पढ़े जाने वाले बयान को राज्य सभा एंडॉर्स करेगा पूरा प्रधानमंती नरिद मोदी भी उस वक्त सदन में मौजूद रहेंगे मोदी माफी नहीं मांगेंगे मगर इससे गतिरोद खत्म करना असान होगा सदन से एंडॉर्स पर विपक्षु समान जनक तरीके से खत्म कर पाएगा गतिरोद बयान का ड्राफ्ट गुलाम नभी और अरुन जिटले की निगरानी में हुआ है तयाद ये सूत्रों के हवाज से ख़बर मिल रही है और सूत्र ये भी कह रहेंगे इसे मनमोहन सिंग को भी दिखाया गया है तो संसत के शीत कालिन सत्र का आज साफन दीने सरकार विपक्ष के बीच पियम मोदी की माफी की मांग को लेकर तकरार जो है वो लगातार जारी है आपको बताने कि सरकार इसी दुरान कई विदेहक पास कराने की कोशिश करेगी सरकार की कोशिश रहेगी कि हंगामा भली होता है लेकिन हंगामे की बीच कई विदेहक पास हो जाए वितमंदी अरुन जेटली के मंत्राले से जुड़े विधेत होंगे मंत्री हरदीव सिंग्पुरी और महिश शर्मा के मंत्रालों के भी विधेत होंगे तो राजी सभा में भी माफी मुद्दे पर विपक्ष के उग्र टेवर जारी रहेंगे राजिस सभा चली तो कश्वी में पत्थरबाजी पर गिरे मंतराले जवाब देगा दिली में महीराओं की सुरक्षा पर भी गिरे मंतराले जवाब देगा मनमोहन सिंग के इंटेग्रिटी मुद्धे पर राजिस सभा में बयान पढ़ा जाएगा इस ख़र पतादा बाचित के लिए लुक करेंगे हमाई समधादा संतोष उपाठाकर जो इस वक्त हमासाथ फोल नाइन पर जुट चुक है संतोष उसनसथ के श्रीत कारें सत्र का आज इस सात्मा दिन है क्या लगता है जो तक्रार लगता सरकार और विपफश के बीच है पेम मोदी की माफी की मांग को लेकर वो आज भी जारी रहेगी देंगे बिलकुल ये तक्रार जारी जरूर रहेगी लेकिन जो सूत्र बता रहे हैं कि शायद संचोटे का जो कोई फॉर्मूला है वो एक तयार हुआ है राजसभा के जो सभापती हामिद अंसारी उन्होंने जो एक कमिटी बनाई थी तो गुलाम नभी आजा तो और अरुन जेटली के बीच बैटकों का कई दोर के बाद एक प्रस्ताब तयार किया गया है तो एक बीच का रास्ता निकालने की कवायद है कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी को माप्ती भी ना मागनी पड़े और पूर्धान मंतरी मनमोहन सिंग की जो विस्वसनियता जो इजज़त जिसको कांग्रेस एक मुद्दा बनाती रही है वो भी बरकरार है हाना कि इस ड्राफ को किस सरह से पेश किया जाएगा इस पर अंतिम फैसला आपसे थोड़ी देर बाद यानि जी चले संतोष इस तमाम जानकारे के लिए आपका शुक्रिया